हेलो केट्स कैसे हैं आप आज का हमारा टॉपिक है रोमन न्यूमेरल्स जैसे कि आपको पता होगा हर नंबर का एक नंबर नेम होता है यसी उसे हर नंबर को एक रोमन न्यूमेरल से डिनोट किया जाता है रोमन न्यूमेरल्स आपके स्कूल में आपके क्लास्रूम के बाहर ज में लिखा जाता है तो आज हम उसी के बारे में बात करेंगे तुली शुदू करते हैं वान को रोमन न्युमेरल में लिखते हैं स्टेंडिंग लाइन से डिनोट करते हैं वान कि तू के लिए हम टू स्टेंडिंग लगाएंगे अब या स्ट्री स्ट्री के लिए रूडिकेल होता है के लिए रूकलियो नहीं लेते हैं 5 को हम डेनोट करते हैं V से V 5 लिखा जाएगा V 5 से पहले आता है 4 4 के लिए हम लोग क्या करेंगे अगर हमें 4 लिखना है तो हम 5 से left hand side पर एक standing line बना देंगे इसका मतलब होता है 5 minus 1 तो यह हुआ 4 और 5 के बाद हमें जो numbers लिखने हैं 5 के बाद 6 से लिखे 9 तक के लिए हम करेंगे वी के बाद से standing line लगाएंगे इसका मतलब है 5 plus 1 5 plus 1 राइट हैंड साइड पर नमबर बढ़ेंगे और लेफ्ट हैंड साइड पर नमबर कम हुआ पर इसका मतलब यह नहीं कि श्री के लिए यहां पर टू लाइन्स लगा देंगे यह रूल सिर्फ बिफोर नमबर के लिए अप्लिकेबल होगा 5 के और 10 के 5 से बिफोर नमबर हुआ 4 तो मैंने क्या किया वी से वन स्टेंडिंग लाइन पहले लगा दिया और 6 के लिए वी से वन स्टेंडिंग लाइन बाद नहीं इसी तरह 7 देख लेख लेए 7 7 के लिए हम क्या करेंगे वी मतलब 5 6 and 7 7 इसके बाद आएगा 8 8 के लिए 5 6 7 and 8 standing lines maximum 3 ही यूज होंगी इससे ज्यादा यूज नहीं होंगी कि सिर्फ 3 तरही standing lines है 1 2 3 तो यह 3 तक 5 6 7 8 9 के लिए मैं आपको बताया 9 से पहले हम 10 देख लेते हैं 10 के लिए एक्सटा लिखा जाता है एक्स चैसे 5 के लिए वी लिखा गया एक्स को नाइन के लिए हो गया जैसे 4 के लिए था लेफ्ट साइड फे मैंने 1 standing line मणा दी 9 के लिए 10-1 10-1 तो यह हो गया 9 तो आपको बेसिक लिए याद रखना है वी एन एक्स झाल झाल